आज हम नाइंत क्लास का एड़्त लेसन एक्षप प्रशनों इस लेसन को पढ़ेंगे एक्षप द्वारा अड़ीना प्रशनों लोग प्रस्तावना चीतर देखिए इस प्रस्तावना चीतर में कौन है ये ये है स्वामी विवेका नंजी यहां करने कुछ प्रेशन भी दिया हुआ है इस्वर क्या है जर्म से पहले हम क्या थे मानम पुटा का मुंद मानम यावरमू मृत्य के बाद हमारा क्या होगा चानी पहने तरह होता मनम ये मावतामू इस्वर अगर है तो क्या उसे देखा जा सकता है औक वेले इस्वरोडू उन्नाडू अने उन्टे अधनी मानम चुड़ोच्छा इन्नी प्रेश्ण लाननी येवरोगोच्च आई स्वामी विवेका नंद के प्रेश्ण है देखते हैं ये प्रेश्ण किसके मन में उत्पन हुए थे तो ये सारे प्रेश्ण स्वामी विवेका नंद के मन में उत्पन हुए स्वाम्मी विवेका नन्ने इन प्रश्णों का उतर किस्से पूछाओगा इनकी मन्स्टों इननी प्रश्णों लुरने गदा इवनित के समाधारम यह तो अडगुन तारू इनके जीवन से हमें क्या संदेश मिलता है जीवन में उनती करना है तरक्की करना है तो मानसिक और सामाजिक विकास आधिको ध्यान में रकर हमें आगे जाना चाहिए कहानी विद्धा के माध्यम से कहानी लिखने का ज्यान प्राप्त करना जिग्यासा वा दाशनिक प्रश्णों के माध्यां से बौधिक विकास करना इस्टोरी एटला रायाली अनना इस्टोरी विधानी परिचेम चेस्तू इंट्रेस्टिंग एनना कोशन तोटी वाले तेलिवत एटने पैंचडमे लेसनों का उद्धेशा यहाँ घटना महाभारत काल किया उस समय पांडव द्रौपती सहित बारा वर्श के वनवास पर थे एक दिन अचानक एक ब्राम्बन पांडव के पास आया वहाँ अपनी व्यता सुनाते हुए कहने लगा एक हिरन मेरी अरनी की लगड़ी लेकर भाग गय आ मेरे पास यग्य की अग्नी पैदा कन्ने के लिए दूसी लकड़ी नही है क्रिप्या मेरी लकड़ी वापस दिला दो इस संगटना एपुड़ दी इदी महाभारतम कालांदी अपड़ू पांडव लो द्रौपती तो पन्यन साउंचल वनवासन की वेल्लारो वक रोचु, वक ब्रहम मनोड वच्ची आतनी बाध विलिके चप्पाड़ू आ बाध एंटि दी आंटे वक जिंका ताना अरनी कारण तीसकोन विलिपेंदी अरनी की लकड़ी आंटे देन नांटामू आपड़ रोषुलू, मूनूलू, यग्यां जेसे एट आपड़ू वाल देगर अग्गी पेट्टी आनने उन्डे दिगादू यपड़ मन देगर अननी अग्गी पेटलू उन्टूने वाल देगर अग्यां जेयाली आनांटे अपड़ू पातकालम्ला आदियू मानूल एटला जेसे वालू अग्गी पुट्टी आननाटे वका स्टोनी रेंडो स्टोन तो पाटू गेट्टिकार उद्धिते अकर अग्यां नेदू उच्चेदी अलागे ई रुषुलू गूडा अग्यी पुट्टी आननाटे किंदेमों उख कर्रा उण्टून्दी किंद इ रकंगा उख कर्रोंडी मजलो होल लागा उण्टून्दी इई होल मीदा इनको उख सन्ना कर्रा बेट्तारो मजलो गेड्डी बेट्टी गेड्डी बेट्टी गेड्डी बेट्टी एसी दनी रुधिते अग्या नेदी मंटा नेदी उच्चेदी दन्ने आन्टारो अरिनी कर्रा आडी रीसकोनी पेली पोहिंदी यहुरू जिंका क्रिप्याम दैचेसी नाकु ना करन वापसी पिच्चंडी एंदु कंटे ना देगर मल्ली एग्यों कोसमो मंटव पुटिन चाली मंटव दैवाली अना देगर वेरे करल लेदू पांडो ब्राह्मन की व्याथासे प्रभावी थुए इसलिए वे हीरन की खोज में निकल पड़े पांडो ब्राह्मने बाधने याला प्रभावी तमय आरो इंदु कोसमो वालो जिंका वन्नी व्यतकडाने की वेल आरो थोड़ी दूर जाने पर उन्हें हीराइन दिखाई दिया उसे पकड़ने के लिए आगे बढ़े परन्तु हीरन उनकी आँखों से पुना गायब हो गया हीरन की खोज में भटकते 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 वे धग गया और विश्राम के लिए एक व्रिक्ष के निचे बैड़ गया एथे वाल जिंका नी कुंचे दूरा वेला गाने जिंका गाने पिस्तुंदी आँजिंकन वटकुंदामो अंदग्रिक वेले अटपड़ की जिंका परिकेटी पारिपोथ होंदी आला आगया जिंको कोसा वेतुगतू वेतुगतू चाला दूरा वेली विल अलिसी पोह्या रो वह कचिट किन्दा कोच्व नी रिष्ट दिसकुन्दा मने वह कचिट किन्दा कोच्व ना रो प्यास के मारे सभी के कंट सूख रहे थे अटे दाहम तोटी वाला गुंत लहनी एंडी पोया है युदिष्टीन ने नकुल को पानी की तलाश में भेजा युदिष्टीन नकुल नी वाटर दिसक्राम मने पंपिच्चारो नकुल पानी की खोज में निकला और चलते चलते एक सरोवर के पास पहुँचा अटे नीलुक असे वेतो उत्तू वेतो उत्तू नकुलों को सरोवरम देगर की छेराडो सरोवर देखकर उनका मन प्राफूलित हो गुठा वह सोथी नहीं लगा की क्यों न मैं पहले अपना प्यास भुजालू वह अपना पानी के लिए अंटे वकट सरोश देगर के लताडो अकड़ वाटर गन्न पिस्तोंदी आ वाटर तिन चूसी अम्मया वाटर दोड़की निरी गदाने फस्ट इतन तागड़ान के ट्रैजेस ताडो नकुल नकुल यलगेते वाटर तागड़ाने की की दो सिरलो नील पटुकों टाडो इन तुलोंने को साउंड उस्तोंदी हे नकुल पानी पीने का दुस्ताहस ना करो सावधान हे नकुल वाटर तागे आंता दुस्ताहस अम्मु छेयोदको पहले मेरे प्रश्णों के उत्तर दो फस्ट नाग ने नडगेक प्रश्ण लगके जवाबेवो नकुल छेताउनी की परवा ना करके पानी पीनी लगा नकुल आतनी हेच्चरीकान पटिच को लेदो पटिच कोकोने वाटर दागडानी की ट्रेजे स्याडो पानी पीते ही वह भूमी पर गीर गया नील डाग गाने नकुल भूमी मेदा पढ़िपोयाडो बहुत देड तंग नकुल के ना लवटने पर युदिष्टीड को चिन्ता सतानी लगी अन्ट चाला से पईपे निगदा नकुल वेल्ली इंका राले दू अनी युदिष्टीड की गोकटे चिन्ता सता इस्सुन्दे उन्होंने उनकी खोज में बारी बारी से सहादेव और जून और भीम को भेजा इंका अलागे नकुल नी व्यतकडमानी वकल तरवात वकल सहादेव नी तरवात और जून भीम अंदन नी पंपिचड़ो यक्षकी चेतावनी की उपेक्षा करते वे सभीने सरोवर तरट पर प्यास बुझाने का प्रयास किया और नकुल की भाती धरा पर नकुल कोसमों सहादेवडू सहादेवड कोसमली अर्जून मली भीम वकल तरवत वकलू मुगरू वेल्यारू कानी यवरी कूडा यवरी हेच्चेरी कानी पटिंचुको कोंडा आतनी उद्धन ना कोडा आतनी प्रेश्णालोको जवाब एवकोंडा वाटर ताग्यारू यला गैते वाटर गोंतुकाड की वेल्लींदो वाले अंदर भूम मेदा अलागे पड़िपोयारू पड़िपोयारू अंटे चणिपोयारू जब कोई भी लाटका ना आया तो युद्धिश्टिड स्वयम चिन्तित आवस्था में उनकी खोज में निकल पड़े यवरू राकपई वाध तो आतनी कुडा वालनी वेतुक कुण्टू बहल दे राडो त्रिसा से व्याकुल युद्धिश्टिड पहले अपनी प्यास सांत कन्ने केले सरोवर की ओर गए अंटे इतनी कुडा दाहाम वे सुनी गदा इतनी कुडा दाहाम तीर्चको वाली आनी फस्टू आ सरसु देगर की भेलनारू वही युद्धिश्टिड को अपने भाई धना पर पड़े दिखाई दिये जैसे ही वे आगे बड़े तो उने भी वही आवास सुनाई दी सावधान तुमारे भाईयोंने मेरी चेतावनी कियो ध्यान नहीं दिया इसले उनकी यहा दशा होई यदि तुम पानी पिना चाते हो तो पहले मेरे प्रश्णों के उत्तर दो आ सरोवर देगरा युद्धिश्टिड वाल्ला नलुगुर ब्रदर्स भूमी मेद पड़ी उन्डी कनिपिन्चारो सरोवरम देगर की वेल्ले आड़ो आत्तनी गुड सेम आला आंटी सावंडे विन्पिन्चिन्दी येंटि दा सावंडु अंटे सावधान मी तमुल्लु गोडा नेन इच्चिन हेच्चरीकाने पट्टी चुको उक्कोंडा ये नडिगेने प्रेष्ण लोकु समाधान चप्पको कुणना वाल वाटर तागाडान की साहसिंचार कावाट्टी वालो नेलमेद इला पड़ी उन्नारो नूगु कुडा आटर तागाली अनुकुण्टे फरस्ट नेन आडिगे प्रेष्ण लोकी समाधानम इवुमनी जबताडो फिर अपनी प्यास भुजाना प्रेष्ण लोकी समाधानम इच्चि तरवत नीद्दा हम थिर्चको युदुष्टी ने कहा स्रीमान आप प्रेष्ण कीजिये मैं उत्तर देने केल तैयार हो यते में आटरो सरे फिर प्रेष्ण लाड़गंडी ने समाधानेवडान की रेडिगा हुन्नानु यख्षो मनुष का साथ कौन देता है? अंटा मनुष की? मनुष की तोड़ यवरुंता रू युदुष्टी नाटाडो? धायरी ही मनुष का साथ वहा कोंसा सांसरे जिसका अध्हान करके मनुष बुद्धिमान बनता है? ए विद्ध्य वाल्ला मनुषी बुद्धिमन्तोडू अवताडू कोई भी सास रहसा नहीं है महा लोगों की संगती से ही मनुष बुद्धिमान बनता है अलाटी विद्ध्य एमी लेदू अपवालो तो फ्रेंशिप चेड़ां वाल्ला मनुषी बुद्धिमन्तोड अउताडू यक्ष भुमी से भारी चीज क्या है अन्टे भुमी कंटा बरुए ने दी ये दी यू दिश्टिट संतान को कोक में धारन कनने वाली माता भुमी से भी भारी होती है अन्टे संतानानी गर्भमलो धरींचिना तली भुमी कंटे एकवा बरुगा उन्टूंदी यक्ष आकास्ते भी उचाक कौन है अन्टे आकासानी कंटे यतनत यवरू पिता अन्टे तन्री यक्ष हवासे भी तेच चलने वाला कौन है अन्टे गाली कंटे गोड़ वेगंगा प्रयान इंचे दी एंटी दी मनासू यक्ष विदे जाने वाले का साथी कौन होता है अन्टे विदे शाले के वेल्ले वारी वेंटा यवरू उन्टारू विद्या अन्टे चदू यक्षर मरनासन विरिद्धिका मित्र कोर होता है चाओ कि सिद्धंगा उन्ना मुसलिवानी की वेंट यवरूंटारू युदिश्टि येम समाधाने मिस्ताडू दान क्योंकि वह मृत्ति के बाद अक्केला चलने वाले जीव का साथ देता है अंटे चनिपईन वालतों पाटू मनतों पाट अवर रारू मनन जेशना दान धर्मालो मनन जेशना पुन्य फालाले मनतों पाटू उस्ताई यक्षो सुख क्या है अंटे सुख माणटे येंट दी युदिश्टि जो सीलो सच्चरित परिस्थित है सबसे तुछ क्या है अंटे कांटे तुछ माणट येदी आंटे चिंता बाधा किसके छूट जाने पर मनुष्य सर्वप्रिय बनता है आंटे येदी वदले से मनिशी चाला प्रिति वंतुढ उताडो देनने वदले से अहां भाव के छूट जाने पर इसी प्रकार यक्ष ने कई आन्य प्रश्ण भी किये और युदुष्टी ने उन सब के ठीक ठीक उत्तर दिये आंत में यक्ष बोले राजन में तुम्हारे मृत्य भाईयों में से एक को जीवित कर सकता हूँ तुम जिस किसी को भी चाहो वह जीवित हो जाएगा आंट इविधंगा एक्षड आडिकिन प्रश्ण लन्येट की धर्मराजु करक्टक समाधान मिच्छारो चिवर की एक्षड इविधंगा चप्पैडो एँट अंटे नेनु मी चैनी पोईना नल्लुगरु ब्रदर्स लो नुँँची एवरो उकनले ब्रत्किन्च गलुँथानु नु एवर कावालानुकुण नावो एवरनी ब्रत्किन्चालानुकुण नावो चोप्पुमने अडु युदिष्टिण ने पल भर सोचा कि किसे जीवित कराऊं। थोड़ी देर रुपकर बोले मेरा छोटा भाय नकुल। युदिष्टिण के इस प्रकार बोलते ही उन्होने पूछा युदिष्टिण दस हजार हात्यों के बल वाले भीम सेन को छोड़ कर तुमने नकुल को ही जीवित करवाना क्यों ठीक समझा। आपने युदिष्टिण युदिष्टिण दस ही जीवित करवाना चाहां वह सिर्फ इसी कारण की माता कुंती का बच्चावा एक पूतर में हो। मैं चाहता हूं कि माता मादरी का भी एक पूतर जीवित हो। अत्ता आप क्रिपा करके नकुल को जीवित करादे। युदिष्टिण येमांट अनांटे एक्षराजा नेन येंदकनी नकुलने आडियानू अनांटे माता कुंती की ओक कडुकु नेन ब्रतिके होन्नानू। का बटी माताली मादरी कोडुकुड अन्दुवलने दैचेसी नकुलने ब्रतकिन चंडी। युदिष्टिण के धार्म सभाव से यक्ष यत्यनत संतुष्टुए और उनोने वर देते वे यह कहा। पक्षपात रहित मेरे प्यारे पूत्र तुम्हारे चारो भाही जीवित हो। आते युदिष्टिड नी धार्म सभावम तोड़ यक्षडु चाला प्रसन्न मयाडो। वरम इस्तु एम अन्टाड़ अंटे पक्षपातम रही तुड़ैना ना प्रियमैना कुमारा नी नलुगुरु सोधरतुकु तारू। अने जोकताडो। यासे हमारा लेसन एक्स्प्लेनेशन हो गया हैं। अब देखते हैं मीनिंग्स। घटना घटना अन्टे इंसिडेंट संघटना आर नी यग्यों कोच निप्पु पूर्टींचे करा। पोजिना अन्टे वेदकटम। भागना रनावे विश्राम विश्रांती रेष्ट। कंठ। कंठम। सरोवर लेक, सावधान अन्टे जागरता, चेतावनी वर्नी, तर्ट उड्डू, धरा अन्टे भूमी, कोखो गर्भासयम, पल खणम। या से हमारे इस लेशन का एक्स्प्लेनेशन पार्ट पूरा कम्प्रीट हो गया है।